आज हम लोग बात करेंगे अंडा तो पूरी तरह से बंध होता है फिर उसके अंदर मौजूद चूजे याने भुरून को अक्सीजन कहां से मिल जाती है दोस्तों दुनिया में जितने भी जीब है उसको जीबित रहने के लिए अक्सीजन बेहत जरूरी है अगर आप गौर करेंगे तो देखेंगे कोई भी पक्सिया हो या मुर्गी उसके अंडे पूरी तरह से बंध होने के बावजूद भी उसके अंदर मौजूद चूजे याने भुरून को अक्सीजन मिल जाती है तो कैसे हो पाता है क्योंकि अंडे के उपर एक सेल होता है और उसके नीचे मेंब्रेन याने जिल्ली होते हैं जो हमें दिखाए नहीं देती अगर आप मेंगनिफाइंग ग्लास से देखेंगे तो ये एक अंडे में करीब करीब 7000 होल होते हैं और इस होल के बज़े से उसके अंदर मौजूद चूजे को अक्सीजन मिल जाती है और वहीं कारबन डाकसाइड भी उसी रास्ते बाहर निकल जाते हैं तो दोस्तो अगर आप नहीं देखे हैं तो आप जरूर मेंगनिफाइंग ग्लास से अंडे को जरूर परखे और देखे आपको जरूर दिख जाएगी बहुत सारे होल उमीद है वीडियो आपको पसंद आया अगर पसंद आया तो लाइक करे सियार करे अगर चैनल पर नए ह हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले तो आज के लिए ही तक धन्नवाद